और ये दिखने में भी काफी खूबसूरत लगता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरी RGB लाइन जो है वो आ चुकी है और ये काफी कूल भी लग रहा है। और अगर मैं इस नीचे वाले एरो पर क्लिक करूंगा, जैसे कि यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूं, आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉल वॉल्यूम आ गया, अलार्म वॉल्यूम आ गया, रिंगटोन वॉल्यूम आ गया, यानी कि पूरी की पूरी एक अक्की Volume panel मुझे यहाँ पर देखने को मिल जाती है और उन सब में आपको RGB लाइट भी देखने को मिल जाएगी, लाइक कुछ इस तरह से, और ये काफी कूल है। अब जिन लोगों को नहीं पता तो मैं उन सभी लोगों को बता दूं कि एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम में आप कई सारे फीचर्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप एक एंड्रॉइड यूजर हैं तो आप अपने स्मार्टफोन में रहे कई सारे यूआई हैं जिन्हें आप चेंज कर सकते हैं या फिर उसमें हल्की फुल्की इफेक्ट भी ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप अपने स्मार्टफोन के वॉल्यूम बटन को दबाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का वॉल्यूम यूआई देखने को मिलेगा। यूआई का मतलब यूजर इंटरफेस, तो आपको वॉल्यूम का कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। और अगर यहां पर मैं बात करूं आईफोन के बारे में तो आईफोन के वॉल्यूम बटन को दबाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। एक बात समझ लीजिए कि अलग-अलग कंपनी के स्मार्टफोन में आपको अलग-अलग यूआई देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर यहां पर मैं बात करूं एमआई के बारे में तो एमआई में वॉल्यूम यूआई कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा। आईफोन के बारे में अगर हम बात करें तो आईफोन का यूआई वॉल्यूम कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा। वन प्लस में कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा। यानी कि हर अलग-अलग कंपनी का अपना अलग-अलग यूआई है। बट कुछ लोग होते हैं मेरे जैसे जो एक ही स्मार्टफोन में सारी कंपनी के यूआई यूज करना चाहते हैं या फिर अपना खुद का ही यूआई बनाना चाहते हैं। तो अगर आप भी मेरे जैसे हैं तो आप बिल्कुल सही पते पर आए। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ऐप के बारे में बताने वाला हूं जिसका यूज कर कर आप अपने स्मार्टफोन के वॉल्यूम यूआई को पूरी तरीके से चेंज कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहां पर आप अलग-अलग कंपनी के वॉल्यूम यूआई को अपने स्मार्टफोन में यूज कर सकते हैं और तो और आप अपना खुद का वॉल्यूम यूआई भी बना सकते हैं, उसमें अलग-अलग तरह के कलर ऐड कर सकते हैं। तो एक तरह से कहें तो आप एक बिल्कुल यूनिक तरह का वॉल्यूम यूआई बना सकते हैं और यकीन मानिएगा आप एक ऐसा यूआई यहां पर आप बना सकते हैं या फिर आपको ऑलरेडी मिल जाएंगे जिसका अगर आप यूज करेंगे ना तो भाई आप खुद कहेंगे भाई ऐसा वॉल्यूम यूआई अभी तक हमने कहीं नहीं देखा। भाई बेहद ही कमाल का यूआई आप यहां पर कस्टमाइज कर सकते हैं। तो अगर आप अपने स्मार्टफोन के वॉल्यूम यूआई को चेंज करना चाहते हैं तो एक बार फिर से कहूंगा वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। तो चले यार, बहुत ज्यादा मैंने बोल लिया, अब फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं टेक। तो सबसे पहले तो आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी होगी जिसके लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बट अभी जाकर डाउनलोड ना करें क्योंकि कुछ लोग होते हैं फटाक से ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद उसके सेटअप में आधा घंटा निकाल लेते हैं, अपने हिसाब से करने की कोशिश करते हैं। अच्छी बात है, बट ये वीडियो भी पूरा देख लो, इसमें मैं आपको सारे फीचर्स के बारे में बता रहा हूं, एक बार समझ लो, उसके बाद बड़ी आराम से मतलब आपका सेटअप हो जाएगा, आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। तो वीडियो को पूरा देखिए। इस ऐप को इंस्टॉल करते ही सबसे पहले तो आप इस ऐप को सारी परमिशन दे दीजिए। तो परमिशन देने के लिए सिंपल है, आपको स्टार्ट वाले बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहां पर आप इसे इनेबल कर दें, यानी कि इसे आप सारी परमिशन दे दें। परमिशन देने में गड़बड़ी की तो यह ऐप प्रॉपरली काम नहीं करेगी, इसका आपको खास ध्यान रखना है। इसके बाद सिंपल है, आपको यहाँ पर कई सारे यूआई देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि अगर हम बात करें एंड्रॉइड की, आईओएस की, वन यूआई थ्री है, वन यूआई टू है, RGB है, वेव है जहां पर आपको मतलब बिल्कुल पानी जैसे इफेक्ट देखने को मिलेगी, एमआई का यूआई है, Color OS सिक्स का वॉल्यूम यूआई है, मतलब ढेर सारे आपको यूआई देखने को मिल जाएंगे। और ये सारे के सारे यूआई बिल्कुल फ्री है और हो सकता है कि यहाँ पर कुछ यूआई आपको पेड भी देखने को मिले। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूं यूआई को सेट करने के लिए, यानी कि यहाँ पर अगर किसी भी वॉल्यूम यूआई को आप यूज करना चाहते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं ये RGB यूआई की जो कि काफी कमाल का लग रहा है, तो सिंपल आप इस पर क्लिक करें। क्लिक करते आप देख सकते हैं यहाँ पर यूआई सेट हो चुका है। मैं एक बार आपको वॉल्यूम प्लस माइनस करके दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर वॉल्यूम को प्लस किया, वॉल्यूम को माइनस किया, यानी कि ये यूआई सेट हो चुका है। और ये दिखने में भी काफी खूबसूरत लगता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरी RGB लाइन जो है वो आ चुकी है और ये काफी कूल भी लग रहा है। और अगर मैं इस नीचे वाले एरो पर क्लिक करूंगा, जैसे कि यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूं, आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉल वॉल्यूम आ गया, अलार्म वॉल्यूम आ गया, रिंगटोन वॉल्यूम आ गया, यानी कि पूरी की पूरी एक अक्की volume panel मुझे यहाँ पर देखने को मिल जाती है और उन सब में आपको RGB लाइट भी देखने को मिल जाएगी, लाइक कुछ इस तरह से, और ये काफी कूल है। और इसी तरह से अगर मैं बात करूं वेव यूआई के बारे में, तो सिंपल मैं इस पर क्लिक करता हूं, क्लिक करते ही ये जो है सेट हो जाएगी। और मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूं, जैसे कि मैं यहां पर वॉल्यूम प्लस करूंगा तो आप देख सकते हैं वेव यूआई काफी कूल लग रही है और यहां पर पूरी मतलब पूरी पैनल में मुझे वेव इफेक्ट देखने को मिल रही है। और इसके साथ साथ अगर आप इसे कस्टमाइज करना चाहते हैं, यानी कि इसका भी अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं, तो सिंपल है आपको यहाँ पर स्टाइल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप इसका कलर भी जो है वो चेंज कर सकते हैं, यानी कि आपको थोड़ा सा पिंक कलर चाहिए तो आप पिंक कलर ऐड कर सकते हैं। बैकग्राउंड जो व्हाइट है अगर आप उसको बिल्कुल मतलब लाल करना चाहते हैं तो वो भी आप यहां पर कर सकते हैं, बट ये सारे सेटिंग जो है वो पेड है। अब यहां पर मैं आपको ये बता दूं कि इस ऐप के अंदर आपको कुछ फीचर्स लॉक मिलेंगे, तो अगर आप उन सभी फीचर्स को अनलॉक करना चाहते हैं तो सिंपल आपको इस ऐप को परचेज करना होगा और लगभग आपके एक सौ पचास रुपए जो है वो खर्च हो सकते हैं। देखिए मैं यहां पर फोर्स नहीं कर रहा हूं कि आप इस ऐप को परचेज करें ही करें, ठीक है, आप पे डिपेंड करता है। अगर आपको लग रहा है कि हाँ भाई सही है, मुझे सारे फीचर्स चाहिए, मुझे बिल्कुल अलग ही तरह का यूआई बनाना है, तो आप करो, नहीं करना है तो कोई दिक्कत नहीं, फ्री में तो आपको कुछ यूआई यहाँ पर मिल ही जाते हैं। इसके साथ साथ आप वॉल्यूम यूआई में शॉर्टकट भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक प्लस का आइकन मिल जाएगा, सिंपल आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फॉर एग्जाम्पल के अगर आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ऐड करना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ऐड हो चुका है। अगर आप यहाँ पर फ्लैश लाइट ऐड करना चाहते हैं तो फ्लैश लाइट ऐड हो चुकी है। तो सिंपल है, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर वॉल्यूम बटन दबाऊंगा, चलिए मैं बाहर आ जाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर वॉल्यूम बटन दबाऊंगा, इस एरो पर क्लिक करूंगा और अगर मैं स्क्रीनशॉट पर क्लिक करता हूं तो सिंपल है यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी कैप्चर हो जाएगा। और भी कई तरह से आप इसे कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि आप वेव की स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं, वेव को हाईलाइट मतलब इसकी जो वेव की हाइट है उसे भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, नंबर ऑफ वेव्स भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो एक तरह से कहें तो आप पूरी तरीके से आप वॉल्यूम यूआई बना सकते हैं। अब बनाने की बात हुई है तो सिंपल मैं आपको बता भी देता हूं कि यहाँ पर आपको स्टाइल में एक पूरी की पूरी कम्युनिटी मिल जाएगी, जहां पर आप क्लिक करेंगे तो और भी कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी स्टाइल से वॉल्यूम यूआई बनाया हुआ है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वॉल्यूम यूआई काफी मस्त लग रहा है और भी कई सारे यूआई आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो कि काफी कलरफुल है। और खास तौर पर अगर मैं बात करूं इस गोल्डन यूआई की तो गोल्डन यूआई भी काफी कमाल का लग रहा है। तो काफी सारे आपको यहाँ पर यूआई मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं ये RGB यूआई तो काफी फास्ट है, तो ये तो मैं नहीं लगाऊंगा, बट और भी कई सारे आपको यहाँ पर यूआई देखने को मिल जाएंगे जिनका आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको एक यूआई जो है यूज करके दिखा देता हूँ। जैसे कि मुझे गोल्डन वाला काफी पसंद आया तो सिंपल मैं इस पर अप्लाई पर क्लिक करूंगा और ये सेट हो चुका है। मैं एक बार आपको करके दिखा देता हूँ। सिंपल मैं यहाँ पर वॉल्यूम बटन दबाऊंगा, आप देख सकते हैं ये यूआई ऐड हो चुका है। और रियली में यार ये दिखने में भी काफी खूबसूरत लगता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरी वॉल्यूम की पैनल आ चुकी है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर आपको एक से बढ़कर एक वॉल्यूम यूआई देखने को मिल जाएंगे और रियली में यार ये काफी खूबसूरत लग रहे हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने व्हाट्सएप के सभी ग्रुप में, खासतौर पर फेसबुक पर। और अगर आगे भी आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सिंपल आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको गेमिंग के वीडियो देखना अच्छा लगता है, मतलब लाइव स्ट्रीम देखना अच्छा लगता है, तो मेरी सेकंड चैनल है I tech play के नाम से, उसकी भी लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और आइएगा हमारे साथ लाइव स्ट्रीम पर, हम साथ में खेलेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना दोस्तों, टेक केयर, बाय।